ओम नमः शिवाय। स्वागत है मित्रों हमारे YouTube channel Astro today में। मैं पंडित बी एन शास्त्री एक नई राशिफल के साथ आज हम बात करने वाले हैं मकर राशि के साप्ताहिक राशिफल के बारे में। 12 अक्टूबर से 18 अक्टूबर का ये जो साप्ताहिक राशिफल है कैसा साबित होने वाला है मकर राशि वालों के लिए। तो उससे पहले कुछ चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि मकर राशि वालों के जो स्वामी हैं वो शनि हैं। तो मकर राशि वालों को शनि की पूजा जरूर करें, शनि का पाठ करें, शनि चालीसा करें, जो उनके लिए अच्छा रहेगा। और ये जो वीक उनके लिए है इसके बारे में मैं संपूर्ण जानकारी आपको दूंगा, उसके बाद एक उपाय भी दूंगा जो आप कीजिएगा। इस तो इसके लिए आप वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो पे रुकें और वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो अब हम बात करते हैं मकर राशि वालों की। तो मकर राशि वालों के लिए ये जो सप्ताह है 12 से 18 अक्टूबर, ये नकारात्मक परिस्थिति, नकारात्मक परिणाम लेकर आने वाला है, यानी कि नेगेटिव वीक रहने वाला है उनके लिए। इसमें उनको सावधानी बरतने की सबसे अधिक आवश्यकता है आप लोगों को, मकर राशि वालों को विशेषकर, क्योंकि अगर आपने इस वीक में सावधानी नहीं बरती तो कहते हैं ना सावधानी हटी दुर्घटना घटी, वो स्थिति आपके सामने बन सकती है। तो आपको सावधानी जरूर रखनी है, वो चाहे आपके स्वास्थ्य को लेकर हो, आपके व्यापार को लेकर हो, आपके मैरिड लाइफ को लेकर हो, आपके इनकम को लेकर हो, आपकी नौकरी को लेकर हो, परिवार को लेकर हो, आपको प्रत्येक चीज़ों में सावधानी जरूर बरतनी है। किस प्रकार की आपको सावधानी बरतनी है वो चीज़ें मैं आपको बताता हूं ताकि आपको याद रहे और आप उस पर अमल कर सकें। देखिए, मेरी एक आपसे छोटी सी विनती जरूर रहेगी, आपको मेरी बातें सुनकर अच्छी लगे बुरी लगे वो आपका अपना विचार है, पर जो मैं चीज़ें आपको बता रहा हूँ उन चीज़ों पर आप अमल ज़रूर करें। अमल करने से आपका ही लाभ है, आपको ही फ़ायदा मिलेगा। तो ये चीज़ें आप ज़रूर करें। और जो हम आप लोगों के लिए करते हैं, राशिफल बनाते हैं, उसके बारे में बताते हैं, वो पूर्ण रूप से आपके ग्रहों के गोचर पर आधारित होती है। हम जो भी राशिफल बताते हैं वो ग्रहों के गोचर पर आधारित होती है, उसके परिणाम आपके लिए कैसे रहने वाले हैं उन पर आधारित होती है। तो इसके लिए आप ज़रूर जो चीज़ें हम आपको बता रहे हैं उस पर विचार करें, अमल करें और उपाय ज़रूर करें। तो चलिए बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मैंने आपको बताया नकारात्मक परिस्थिति आपको रहेंगी इस वीक में, मिश्रित परिणाम आपको मिलेंगे इस वीक में। साथ ही साथ व्यवसाय, अगर आप लोहे से संबंधित व्यवसाय करते हैं, आप मशीनरी का कोई काम कर सक करते हैं, लोहे से संबंधित आप आयरन का काम करते हैं, कोई आप बिल्डिंग मटेरियल का आप काम करते हैं, आप कोई भी लोहे से संबंधित ट्रांसपोर्ट का आप काम करते हैं, तो सबसे अधिक आपको उसमें सावधानी बरतनी है। जो भी मेरे भाई बहन लोहे से संबंधित कार्य में जुड़े हुए हैं, क्योंकि उसमें आपको हानि के साथ साथ दुर्घटना के भी योग बन रहे हैं, तो इसका विशेषकर ध्यान रखें। इस वीक में मकर राशि वाले 12 से 18 अक्टूबर हानि तो आप झेल सकते हैं। देखिए, हानि हमें केवल धन की होती है, यानी धन बढ़ता है तो लाभ मिलता है, धन कम होता है तो हानि मिलती है। तो धन की हानि के अलावा आपको शारीरिक रूप से भी कोई हानि इस वीक में बनती है। लोहे से संबंधित कार्य करने वालों को दुर्घटना, अगर आपका ट्रांसपोर्ट का काम है, आप खुद से गाड़ी ड्राइव करते हैं तो उसमें आपको कोई बड़ी दुर्घटना, मेजर एक्सीडेंट का सामना करना पड़ सकता है। अगर आपसे आपका कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है या आपका कोई मशीनरी का काम है, उसमें आपको दुर्घटना का सामना करना पड़ सकता है। यानी लोहे से आपको हानि हो सकती है, क्योंकि जो मकर राशि है उसके स्वामी शनि है और लोहे के स्वामी भी शनि हैं, और शनि आपके इस वीक में अच्छी स्थिति में नहीं है, कमजोर स्थिति में मकर राशि वालों को, तो इस वीक में आपको लोहे से संबंधित हानि का सामना करना पड़ सकता है। धन हानि की बात नहीं कर रहा हूं मेरे मित्रों, मैं आपको शारीरिक रूप की हानि की भी बात कर रहा हूं। शरीर से जुड़ी भी आपको लोहे से हानि हो सकती है, इसका ध्यान रखिएगा। इसके साथ साथ अगर आप नौकरी में काम करते हैं, नौकरी में आप नौकरी पे जाने के लिए अगर आप व्हीकल का उपयोग करते हैं, आप बाइक से जाते हैं, गाड़ी से जाते हैं या पब्लिक ट्रांसपोर्ट से आप जाते हैं, तो उसमें आप सचेत रहें, सावधानी से जाएं, जितना हो सके आप उसमें कोशिश करें कि आप खुद से ड्राइव ना करें, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। क्योंकि मैंने आपको बताया शरीर को आपको शरीर के आपके शरीर को लोहे से हानि हो सकती है। अगर आप खुद से बाइक चलाते हैं उसमें कोई दुर्घटना आपको हो सकती है, ड्राइव करते हैं उसमें दुर्घटना हो सकती है, या आपकी ड्राइविंग से किसी और व्यक्ति को एक्सीडेंट या दुर्घटना होगी तो भी आपको हानि मिलेगी, आपको ऊपर उससे समस्या बनेगी। तो इसका विशेष आप ध्यान रखिएगा। तो मैंने आपको बताया आपको लोहे से जितना हो सके आप बचें इस वीक में, जितना हो सके दूर रहें, ताकि आपको कोई बड़ी हानि का सामना ना करना पड़ सके। क्योंकि मैंने आपको बता दिया, आपने सुन लिया, उसके बाद आप भूल गए, ऐसा नहीं है मेरे मित्रों। मैं चाहता हूं आप इस पे अमल करें ताकि आपको लाभ मिले और आपको प्रत्यक्ष को देखिए, जब आपको मिल जाएगा, आपको पता चलेगा कि हाँ गुरुजी ने बताया और आपको लाभ मिला, तो प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं है। तो आपको अपने आप मुझ पर विश्वास होगा, क्योंकि जब मैं चीज़ें आपको बता रहा हूँ, आपके समक्ष कुछ बातें रख रहा हूँ और उसका रिजल्ट आपको मिल रहा है या वो चीज़ें आपके साथ घटित हो रही हैं, तो आपको किसी भी चीज़ के या मुझे आपको किसी भी चीज़ के बारे में बताने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो इस चीज़ का आप अमल करें। दूसरी चीज़, अगर आपकी कोई संतान है और संतान आपने आपने अपनी संतान को, छोटी संतान है, यानी कि मेजर नहीं है, माइनर है, 18 से कम आयु है, तो कोशिश कीजिए इस वीक में उसको कोई भी पब्लिक व्हीकल आप ना दें चलाने को, वहाँ उसको भी हानि हो सकती है, क्योंकि ये पिता पुत्र दोनों के ऊपर प्रभाव कर रहा है, यानी आपके साथ साथ आपके संतान पर भी इसका प्रभाव पड़ रहा है।
इस वीक में 12 से 18 अक्टूबर के बीच में। तो विशेषकर आप कोशिश करें अपने माइनर यानी कि अपने जो 18 वर्ष से कम आयु के बच्चे हैं उनको आप कोई भी स्कूटी, बाइक, गाड़ी ना दें। कोशिश करें इस वीक वो ना चलाएं। ये आपसे मेरी विनती भी रहेगी जिसका आप ध्यान बिल्कुल रखेंगे, मैं जानता हूँ, तो ये आप ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा दाम्पत्य जीवन आपका सही रहने वाला है, मैरिड लाइफ सही रहने वाली है। उसके में भी आपको कुछ सावधानियां बरतने की आवश्यकता है, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया मकर राशि वालों के लिए ये जो वीक रहने वाला है वो सावधानी बरतने का वीक रहने वाला है और सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी का वीक रहने वाला है। तो आपको विशेषकर सावधानी बरतनी पड़ेगी तभी आपका ये वीक अच्छा होगा, क्योंकि नकारात्मक परिस्थिति आपके सामने रहेंगी। आर्थिक रूप से, शारीरिक रूप से आपको हानि का सामना करना पड़ सकता है। तो आप अपनी मैरिड लाइफ में भी कोशिश करें प्रेम से रहें, क्रोध ना करें, जितना हो सके घर पर समय व्यतीत करें, अपनी फैमिली के साथ व्यतीत करें, उनको ज़्यादा टाइम दें, जिससे आपका मैरिड लाइफ भी अच्छी चलेगी। तो ये विशेषकर है आपके लिए। परिवार के साथ आपका सही है, सुखद है। परिवार की तरफ से मैं कहूँगा आप बिल्कुल निसंकोच रहिए। आपको इस वीक में सबसे ज़्यादा अपने अपनी बच्चे यानी आप अपने ऊपर और अपनी संतान के ऊपर आपको विशेषकर ध्यान रखना है, सावधानी बरतने की आवश्यकता है, जो आप जरूर करेंगे मैं आशा करता हूं, ताकि आपको किसी भी प्रकार की कोई हानि ना पहुंचे। तो मकर राशि के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई राशिफल के साथ। अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। ओम नमः शिवाय।